सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोस के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे। दोस्तों, हमारे जीवन में ज्योतिष शास्त्र का बहुत बड़ा महत्व माना जाता है। हमारे जीवन में जो भी परिवर्तन होते हैं उसके संबंध में सविस्तार जानकारी शास्त्रों में दी गई है, जिसके अनुसार बताया गया है कि मनुष्य के जीवन में जो भी उतार चढ़ाव आते हैं उसका संबंध ग्रहों की चाल से होता है। मनुष्य हमेशा ही अपने भविष्य को लेकर काफी उत्सुक रहता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बनने वाले विशेष संयोग का असर कई तरह से पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मई महीने के अंत में एक ऐसा संयोग बन रहा है जिससे कुछ राशियों को बहुत फायदा होने वाला है और कुछ राशियों को बहुत नुकसान हो सकता है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि सूर्यदेव महाराज और शनिदेव महाराज की कृपा से किन राशियों के ऊपर होने वाली है खुशियों की बरसात। सूर्यदेव महाराज और शनिदेव महाराज की कृपा से अचानक धन लाभ होने के योग नजर आ रहे हैं। इन राशियों के लोगों को हर कार्य में सफलता मिलने के योग भी नजर आ रहे हैं। वो राशियां है मिथुन राशि, कर्क राशि, कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि और कुंभ राशि। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अगर आप विद्यार्थी है तो पढ़ाई में आपको सफलता की प्राप्ति होने वाली है। अगर आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो वो भी जल्दी आपको मिलने वाली है। किसी प्रकार की चली आ रही कोई परेशानी है तो वो भी जल्दी दूर हो जाएगी। इन राशियों के लोगों को धन, सुख और शांति की प्राप्ति होगी। इन राशि के लोगों का स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। बिजनेस में आपको अपार सफलता की प्राप्ति होगी। वाहन चलाने में थोड़ी सावधानी बरते। आपके परिवार में सुख और शांति का माहौल बना रहेगा। किसी पुराने मित्र से मुलाकात भी हो सकती है। अपने परिवार के साथ कहीं घूमने भी आप जा सकते हैं। यात्रा आपके लिए बहुत ही सुखद और लाभदायक होगी। नौकरी के कार्यों में आपको प्रमोशन मिलने की संभावना भी दिख रही है।